बड़ी खबर सामने आ रही है आर्थिक राजधानी Mumbai से, जहां KEM Hospital में पांच साल की बच्ची के साथ छेड़छाड़ के मामले में भोईवाड़ा पुलिस ने 26 वर्षीय इरफान खान के खिलाफ मामला दर्ज कर उसे गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक पीड़ित बच्ची की मां केईएम अस्पताल के एक वार्ड में भर्ती थी और उसी वार्ड में आरोपी का एक रिश्तेदार भी भर्ती था। बच्ची का परिवार, जिसमें उसकी दादी, भाई और बहन शामिल थे, वार्ड के बाहर बैठे थे। तभी 26 वर्षीय आरोपी इरफान खान आया और बच्ची को कुछ खिलाने के नाम पर उसको अकेले लेकर गया। इस दौरान आरोपी ने बच्ची के साथ गलत हरकत की, जिससे बच्ची जोर-जोर से चिल्लाने लगी। वहीं जब लड़की चिल्लाई तो लोग इकट्ठा हो गए और जब उसकी दादी ने उससे पूछा तो उसने सारी आपबीती सुनाई, जिसके बाद पीड़ित लड़की की दादी ने भोईवाड़ा पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। इस मामले में भोईवाड़ा पुलिस ने बीएनएस की धारा 75 और पॉक्सो एक्ट की विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज कर आरोपी इरफान खान को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी खान साकी नाका का रहने वाला है। फिलहाल पुलिस की तरफ से इस घटना की पूरी जांच की जा रही है।